मस्रोप हो और आप लोग भी लेकिन मैं इस मस्रोपरत के बावजूद इत के वीडियो को मिस नहीं कर सकती आप लोग के लिए वीडियो अपलोड होंगी और बलके आपने देखा होगा केट के दिनों में जो वीडियो अप्लोड हो रही हैं वो एमेरजंसी इंस्टेंट रिजर्ड के लिए आप लोग के साथ शेयर हो रहे हैं पहुँ सारी रिक्वेस्ट थी वीडियो देखें कि हमारे लिए भी कोई वीडियो बनाएं तो लेजिए वीडियो उमने बना लिए सबसे पहले जल्दी से तरीका बताते हैं मेरे पास यह है मेता एट टीस्पून आप बेसल ले सकते हैं आटा ले सकते हैं आप खुश्क दूद ले सकते हैं और चावल काटा भी ले सकते हैं इसके बाद मेरे पास मीठा सोडा है बेकिंग सोडा इसको मैं आदा टीस्पून लूँगी चेहरे के लिए आदा टीस्पून आपने इस्तमाल करना है बॉइज और गॉर्स दोनों और हातों के लिए आप भी इतना ही इस्तमाल करें और अगर बॉइज इस्तमाल करें तो भ अब यहां पर इक बात नौट करिए कि एक वीडियो पहले भी अपलोड हुई है लेकिन इसमें एक दो चीजें हमने इस्तमाल नहीं की थी जिसका इस्तमाल हम आपको इस वीडियो में बतावाएंगे ज्यादा अच्छी रिजर्ट के लिए ताकि आपको एमेर्जंसी रिजर् कियां कीजे के दूसरी दफ़ा में आप देखके हरान रह जाएंगे कि आपने इस तक इसको इस्तमाल क्यों नहीं किया क्योंकि ये तेज ना होते वे भी तेज हैं यानि के केमिकल्स पर नहीं हैं चीजें भी सारी नेच्छल हैं लेकिन आपको रिजर्ट इसका अच्छा मि करूंगे तमाम वीडियो को पूरी तवज्जो से सुनिए गया इसमें मैं सभी कुछ बता दूंगी जो आप छोड़ सकते हैं जो नहीं छोड़ सकते हैं एक तीस्पून मैंने लिया आप इसकी जगा पे दूद इस्तमाल कर सकते हैं हर हर चीज़ का पार्ट नेक्पी मैं ब कर सकते हैं बट यह इसलिए बनाई है क्योंकि यह बॉइस के लिए बॉइस के पाल जो है वो गुल्डन या लाइट नहीं हो लेकिन उनको रिजर्ट पूरी मिल जए अप यह मेरे पास हाइड्रोजन है पिछले वीडियो में आप लोगों ने पूछा था कि हाइड्रोजन या फार उक्साइड यह दोने इचीज होती हैं आप कोई ले लिजी एक दी स्पून मैंने शामिल किया है इससे कोई टैंशन नहीं होगी आपको कोई मसला नहीं होगा सैंसिटिव स्किन पर आप इसको इसको इस्तमाल मत कीजिए मत कीजिए और चेहरे पर आपने हाइड्रो है इस्ताइड लोगे चेहरे पर और पाओं के लिएरे शिरफ चेहरे पर हाइड्रोजन नहीं डालना बाजान यह दालना अ कि वाथडलो फेज्माल करें तो इसमें आप ला सकते यह वसेर वायजन गल्स दोनों के लिए ठीख हो गया उसके बास मेरे पस यह शही है मेरे पिलकुत प्योजा राय आपके प्योर राय तो वैलेंगडिट नहीं है आदे टीस्पूने इसमें शहाद के मिलाएगी उसके लाबा इस रामडी को भी मैं च्छोटी उमर की लेटके लेटकी उर्डेके उसकि Doori नहीं करूँ कि इस वू आप 16 साल से लेके 20 25 साल तक इस्तमाल कर सकते हैं कि अब लेट फूक्टी उमर की नहीं हो रहे हैं 17 साल से लेकि रूक्को कोई भी इस्तमाल उंप के तमाम चीजों के मैंने स्टेप पर स्टेप मिक्स किया है। इससे मिक्सिंग अच्छी होती है। और रिजर्ट पे अच्छाता है। आप दो शायद समाट तो गौर नहीं करता है। बढ़ यह स्टेप पर स्टेप आट लीजिए। आप आफञे जो रिजर्टय। हों अगरर आप नहीं मिलाना चाहते हैं। मैंस्टूलोड介। ऑrationsुर। बढ़ कोई मस्किणूल का स्टेप बादा माटम का झातान जेए। नहीं भी मिलाना चाहते हैं। आप छोड़ दीजी इसको, लेकिन इसके मिलाने से यह होगा कि आपकी स्किन सौप्ट भी रहेगी, लेजी आपके प्रीज क्यार होगी, इसको हमने करना है, सिंपली अप्लाई, चूपके इसमें मैंने हाइडोर्गन इस्तमाल किया है, तो मैं इसको जनाम अपने हाथों निशाने हो, सिंपली इसको अप्लाई किजिए, चेहरे पार हाइडोर्गन इस्तमाल नहीं करना, बाकि सारा तरिक्का यह है, अप्लाई करने के बाद आप इसको पंदरा बेस मिनट के लिए छोड़ देजिए, और उसके बाद आपको बताते हैं, कि आप इसको रिमूव कि इस तरफ से करना है, उसका भी माथट स्पेशल है, जो आपको आगे चलके वीडियो में नजर आ जाएगा, इसको मैंने अप्लाई कर लिए, ठीक हो जाए, और मैं इससे अपने दूस्रे हाथ पर भी अप्लाई कर लूँगी, एक पे मैंने कर लूँगी, क्योंकि यह दाने 10-20 मिनिट के बाद ड्राई हो चुक है, अब हमने क्या करना है, जिस लिमो में से हमने लिमो का रस निकाल लिया था, उसके चीड़ा हमारे पस पड़ा होगा, चीड हो गया, उसकी मदद से आपने स्क्रबिंग करनी है, आपको रिजर्ट यहीं पर नजर आ गया होगा, अगर पाउं पे किया है, तो पाउं पे पी करिए इस्तमाल, नेक पे किया है, तो भी करिए, बट चेहरे पर हाइटो जित इस्तमाल अपने लिमो के चीड़ा होगा, ठीक हो गया, एक से दो मिनिट आपने अची तरह से स्क्रबिंग करनी है, जब तक मैं मैं करती हूँ, इंस्टेंट रिजर्ट के लिए रेमेडियस जो होती हैं, बट कि इसका रिजर्ट पूरी आपको नजर आएगा, तो इसको लाजमी आपको शेयर करना शाहिए, ताकि इपर जो है वो जो लोग पालर नहीं जा सकते, आपो नहीं करते, तो इस नेच्रिल रेमेडियस से पू परना भी जाते हैं, तो इसमें से मीठा सोड़े की मिक्तार का हम लेती है, अपनी स्कील थी साब से, आलमोस तमाम बाते मैंने प्लेर करती है, और मेरा स्क्रबिंग भी कंप्लीट हो चुका है, अब हम इसको वाश कर देले हैं, जैसे कि आप देख थे हैं, कि मैं अपने हैं रूटीन में तो हम इस्तमाल नहीं कर सके, लिगे इतना सा सूथिंग लोशन आपने लेना है, अब यहां भी आप लोग को पताते चले, अगर नहीं है तो बाबा परिशान नहीं हो ना, कोई भी वाइटनिंग लोशन घर में पढ़ा है ना, उसके साथ आप 2-3 मिनिट हाथ इसका मसाज करें, रिखे हालके हाथ से मसाज करते करते हैं आपको वाइट निक रेन दीम नजरा शूड़ राना शूड़ हो जाएगी, आप लीज वगेरा, बालच दीम नगर पर करते आप लीज हो रेखे करती है, आप फ्रेशे करती हैं, उसने इसके स्तमाल किया करिे, अ तो इसमें यूँ आओ के कैम टच होने की वज़ा से हमारा जोब रिजर्ट चेंज हो गया अब यहां पर हंसी वागी बात मुझे यह है कि मैंने कॉमेंट्स को देखा तो मैं बहुत परिशान हुई कि इस अपने लिखा के आपने चेंज कर दिया फैक चेंज कर गया यह हो गया यह हो गया इस पर हम बाद में बात करते हैं पहले आप यह देख दीजिए कि रिजर्ट आपके सामने है आप लिख सत्य है कि एक दफ़ा पंद्रह भी स्वेट कि इस मेहनत से मज़े कितना अच्छा रिजर्ट मिल है कि लिख में अगर आप इससे दो बार इस्तमाल करेंगे तो आप वह पॉलर जाने की ज़रूरत नहीं पढ़ेगी आपके सिकन एक दम से सॉक्ट एंड क्लियर हो जाएगी जैसा कि आपको नजर भी आ रहा है और आपको यह वीडियो इची भी लेकी होगी तो इसको प्लीज अभी अपने प्रेंड्स के साथ शेयर करते हैं यह वीडियो खतम होने से भी पिपेंदे और इसके साथ ही वीडि अब चलते हैं अब आज के लेसन की तरफ और उसके साथ बात से लेगे हम अपने मेसिज की तरफ सच पहले लेसन में आपको यह कहना चाहेंगे कि हर तारीक रात के बाद सुबह ने नमुदार होना ही है यह हम सब जानते हैं इसलिए हमेश्या पूर उमीद रहो अल्ला हम सब जानते हैं कि रात हुए इसके बाद सबेरा लाजमी होगा इतनी मैना से वीडियो बनाई है एक लाइक तो बनता है ना और दूसरा यह कि आप हमें इतनी बड़ी दुनिया में दुबारा कैसे ढूणेंगे तो इसका हल यह है कि आप हमारे सेनल को सबस्क्राइब कर लिजिए और इस बैल के आइकन को क्लिक कर लिजिए इस तरह हमारे आने वाली तमान वीडियो आप तक पास